बिलासपुर में अरपा नदी के किनारे कभी खेती आमदनी का जरिया हुआ करती थी, लेकिन आज यहाँ हालात बदले हुए हैं। इससे नदी को खतरा तो है ही, यहाँ के लोगों के रोजी रोटी पर भी असर पड़ रहा है। अब सवाल है कैसे, तो देखिए Bansal News की ये पड़ताल।
अरपा किनारे जीना दुश्वार, इस हालत के लिए कौन जिम्मेदार? नदी को भी नुकसान, किसान भी परेशान। एक सौ सैंतालीस किलोमीटर लंबी अरपा नदी के किनारे सैकड़ों गांव हैं, हजारों लोग रहते हैं और इस नदी के आसपास आजीविका चलाते हैं। खासकर खेती कई घरों में आमदनी का अहम जरिया है। आज Bansal News इस नदी के किनारे हालचाल जानने निकला है। क्या वाकई जीवनदायिनी अरपा आज भी उसी तरह है? जब Bansal News की टीम ने नदी के किनारे गांव की तरफ बढ़ना शुरू किया, तब लगा कि किसानों की फसल दिखाई देंगी, लेकिन दूर दूर तक यहां खेती नजर नहीं आई। दिखाई दिया भी तो रेत का अवैध खनन, जगह जगह बड़े बड़े तालाब नुमा गड्ढे। टूटे मन से हमारी टीम आगे दर्री और मानिकपुर गांव पहुंची, जहां कुछ किसान तो मिले, लेकिन वो अब नदी में खेती करना छोड़ चुके थे। वजह आप भी सुन लीजिए।
अभी तो अब ओमा बनबे नहीं करे बोअत गा, पूरा बोल्डर निकल गए, रेती निकल गया है, तो कहाँ बनही बोआ तो मा, है ना। कांदा कोचई कभी कभी कोई कोई पताल बोअत रही, नहीं कोचई ज़्यादा बोअन।
अरपा नदी से उगाई गई फसलों की डिमांड न केवल छत्तीसगढ़ बल्कि दूसरे राज्यों से भी थी। खासकर यहाँ के शकरकंद की मिठास कोलकाता तक पहुंचती थी, पर आज हालात बदले हुए हैं। इसी तरह सब्जियां, खरबूजा, कलिंदर, तरबूज, ककड़ी और खीरा की फसल पर भी असर पड़ा है।
एमा कांदा लगत रहिसे, कोचई लगत रहिसे, ककड़ी लगत रहिसे, बरबट्टी लगत रहिसे, भिंडी भी लगात रहेन रहिसे। बिलासपुर ले आवा और कलकत्ता वगैरह से सबसे मतलब कोचई वोचई कांदा उंदा सब यहाँ से बोरा हिसाब में भर के ले जाए मन तौल के।
का चीज प्रसिद्ध रहिस नदिया
प्रसिद्ध हमर कांदा रहिसे।
और कहाँ कहाँ जाते?
कांदा तो बहुत कलकत्ता जात रहिसे, बिलासपुर जात रहिसे, रायपुर जाए, नागपुर जाए और ये तरफ तो हमारे मरवाही क्षेत्र में जाए। हाँ, पूरा जंगल क्षेत्र में कांदा यहाँ से जात रहिसे।
तब का बार अब नदिया में रेती नहीं है, जगह नहीं है, अब तो बूटा लग लगे पूरा, तो कहाँ में जगह रही। और पानी के कारण पानी भर जाते, लगात नहीं बने। पहले रही से तो बूटा नहीं रही उतना ज़्यादा, और अब बूटा बहुत ज़्यादा हो हो गए, रुकावट हो जाते, सब गंदगी आके होमा तो वो जाम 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 हो जाते।
इन किसानों की बात सुनकर इतना तो समझ आ ही गया कि बारिश को छोड़कर आठ महीने नदी के दोनों किनारों पर ऑर्गेनिक सब्जियां, फल और झिरिया बनाकर मछली पालन होता था। ये आमदनी का बहुत बड़ा जरिया भी था।
अरपा नदी में आधा बिलासपुर का निस्तारी होता था और गांव तमाम जो गांव उद्गम से संगम तक है वो तो सारे निस्तारी का काम, चाहे सुख का काम हो चाहे दुख का काम हो, यहाँ तक कि पीने का भी कार्य नदी के पानी से ही किया जाता था। सने सने विकास के हम अंधी दौड़ में आगे रहे और इतना ज़्यादा आगे बढ़ गए कि आज ना हम इधर के हैं ना उधर के हैं, आज अधर में लटका हुए लटके हुए हैं।
बिलासपुर की जीवनदायिनी अरपा नदी में अवैध उत्खनन तो हो ही रहा है, शहर के नालों का गंदा पानी और कचरा भी इसमें डाला जा रहा है। अगर नदी बोल सकती तो जरूर कहती, अब बहुत हो गया, बंद करो ये सब।
तो देखा आपने, एक सौ सैंतालीस किलोमीटर लंबी अरपा नदी के किनारे सैकड़ों गांव के हजारों लोग अपने जीवन उत्पार्जन का साधन अरपा नदी को मानते थे, लेकिन विकास की अंधी दौड़ ने इस नदी को बौना कर दिया है और यही वजह है कि हमारी संस्कृति और सभ्यता दोनों खत्म होती जा रही है। ज़रूरत है कि सरकार इस ओर विशेष पहल करे ताकि नदियों से जुड़ी हमारी संस्कृति और सभ्यता को बचाई जा सके। कैमरामैन प्रकाश राव के साथ उमेश मौर्य, Bansal News, बिलासपुर।